आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
What will be the next product in the process shown below? यहाँ पे पूछा गया है कि नेक्स्ट प्रोडक्ट जो है वो क्या होगा। तो बेसिकली यहाँ पे जो स्ट्रक्चर गिवन है, फ्लो चार्ट गिवन है, वो है सेंट्रल डॉगमा का। अकॉर्डिंग टू सेंट्रल डॉगमा हमें क्या पता है कि फर्स्ट स्टेप होता है रेप्लिकेशन। नेक्स्ट स्टेप जो यहाँ पे पार्टिसिपेट होता है या फिर टेक प्लेस करता है वो है यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन। उसके बाद जो टेक प्लेस करता है वो हो जाता है, हम कह सकते हैं ट्रांसलेशन। और इसी हिसाब से रेप्लिकेशन में प्रोड्यूस होता है डीएनए टू डीएनए, ट्रांसक्रिप्शन में प्रोड्यूस होता है डीएनए टू आरएनए और ट्रांसलेशन में प्रोड्यूस होता है आरएनए टू प्रोटीन्स। तो इसी हिसाब से अगर हम लोग कंसिडर करते हैं तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप जो होगा वो हो जाएगा ट्रांसलेशन का, जहाँ पे प्रोटीन फॉर्म करके बाहर आते हुए दिखाई देंगे। और यही प्रोटीन से हमारे जीन्स जो है या फिर हम कह सकते हैं कोडोन्स जो है वो बने हुए रहते हैं। बाकी अगर देखा जाए तो एमआरएनए जो है ये मैसेंजर सिस्टम होता है, जो कि हम कह सकते हैं मैसेजेस को ट्रांसक्रिप्शन में इंपोर्ट करते हैं। टीआरएनए जो है वो ट्रांसलेशन में देखे जाते हैं, जो कि ट्रांसफर करते हैं इंफॉर्मेशंस को। और आर आई आर एन ए जो होते हैं ये राइबोसोम्स को कंटेन करते हैं, जो कि प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। तो इसी हिसाब से करेक्ट आंसर हो जाएगा लास्ट ऑप्शन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।